पहले जब अलग भी थे तो भी हम लोग कुछ ख़बर लेते थे एक एक काम पूरा हो जाएगा और बाकी जो काम पहले से चल रहा है विकास का वो भी काम होगा आरजडी सुप्रेमों लालुप्रसाद यादव की तब्याद दिन बदिन बिगरती जा रही है आननफानन में लालुप्रसाद यादव को राची के रिंस से डिली के इमस में अडमिट किया गया है और उन्हें वहाँ पर उनका इलाज चल रहा है आपको बता दे कि बीते दिन एर अबुलन से राची से वो दिली गए है और दिली में उनका इमस में लाज चल रहा है लेकिन जब से राज़त के मुखिया लालुप्रसाद यादव की तब्यद बिगड़ी तब्यद को लेकर खबरे सामने आ रही है विपक्ष के तमाम नीता उनके बहतर स्वास्त की काम ना की जा रही है आपको बता दे इसी कड़ी में सूबे के मुख्या नितीश कुमार ने भी लालुप्रसाद यादव की चिंता जनक स्थिती को लेकर अपना बयान दिया है उनके बिगड़ती तबियत को लेकर भी उन्होंने क्या कुछ कहा है पहले आप वो सुनी चाहते हैं जल्दी स्वस्त हों आप तो जानते हैं पहले जब अलग भी थे तो भी हम लोग कुछ ख़बर लेते थे जब हम ख़बर ले रहे थे उनका जो देखने वाला व्यक्ति था तो मेरे उपर क्या क्या कह दिया था याद है ना 1718 परिबार का तब से तो हम कह दिया है कि यता सिक्र स्वस्त हो जाए अगर किसी तरह की कोई तकलीफ है उसे उनको फुर्सत मिले शुटकारा मिले यह मुच्चा है तो सुना आपने से मितीश कुमार ने भी कहा है कि लालुकरसाद यादव की बिगरती तबियत को लेकर वो चिंतित हैं और वो भी चाहते हैं कि कि लालुकरसाद यादव जल्द से जल्द स्वस्त होकर सब की बीच आए